इस कहानी के शुरू में प्रिंस फिलिप की शादी हो रही थी। उनके लिए सब लोग काफी ज्यादा खुश थे। और ये है प्रिंस हेनरी, जो प्रिंस फिलिप के छोटे भाई हैं और साथ ही ये इन दोनों की बहन है। अब क्योंकि ये शादी इतनी ज्यादा बड़ी थी, इसमें काफी सारे इंपॉर्टेंट लोग आए थे और उन्हीं सब लोगों में से एक था एलेक्स। वो दरअसल यूएस के राष्ट्रपति का बेटा था। वो इस शादी में नोरा के साथ आया था। नोरा उसकी काफी अच्छी दोस्त थी और वो राष्ट्रपति के लिए काम भी करती थी। एलेक्स का इस शादी में आने का मन नहीं था क्योंकि उसको हेनरी बिल्कुल पसंद नहीं था। वो दरअसल उसे काफी समय पहले मिला था और उस समय हेनरी का बर्ताव बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। अब हेनरी सबसे एक एक करके मिल रहा था। एलेक्स उसे अच्छे से बात करता है पर हेनरी ऐसा बिल्कुल नहीं करता। ये देखकर एलेक्स को अच्छा नहीं लगता। वो काफी सारी अल्कोहल कंज्यूम करता है और सीधा हेनरी के पास जाता है। वो उसे कहता है, तुम मुझसे अच्छे से बात क्यों नहीं करते, तुम्हें किस बात का एटीट्यूड है। इसी बीच गलती से वो केक को खराब कर देता है। इसी बीच इन दोनों में थोड़ी सी कहा सुनी हो जाती है। हेनरी इस सिचुएशन को संभालने की काफी कोशिश करता है पर वैसा हो नहीं पाता। देखते ही देखते इतना बड़ा केक इन दोनों पर आ जाता है और ये छोटी सी बात एक काफी बड़ी सी न्यूज बन जाती है। इसी वजह से एलेक्स की मॉम उस पर काफी गुस्सा होती है। दरअसल इलेक्शन आने वाले थे और एलेक्स की हरकत की वजह से सबको ऐसा लग रहा था कि राष्ट्रपति के बेटे के रिश्ते प्रिंस हेनरी के साथ अच्छे नहीं हैं, इसलिए इस चीज को फिक्स करना काफी जरूरी था। सहारा राष्ट्रपति के लिए काम करती थी और इन्होंने मिलकर प्लान बनाया था। इस प्लान के हिसाब से एलेक्स को हेनरी से मिलने जाना था और पब्लिक को ऐसा दिखाना था कि सब कुछ बहुत ही अमेजिंग है। सबको ऐसा लगना काफी इम्पोर्टेंट था कि दोनों बचपन के दोस्त हैं और छोटी मोटी बहस तो हो ही जाती है। इनकी फोटोज और इंटरव्यू सब कुछ होता है। इन्हें ऐसा शो करना पड़ता है कि दोनों सबसे अच्छे दोस्त हैं। इसके बाद ये हॉस्पिटल जाते हैं और काफी सारे बच्चों से मिलते हैं, पर तभी अचानक से शोर आता है। इन्हें ऐसा लगता है कि इन पर हमला हुआ है, इसलिए इन दोनों की सुरक्षा काफी जरूरी थी। इसी बीच हेनरी एलेक्स से पूछता है कि तुमको मैं पसंद क्यों नहीं हूँ। एलेक्स उसे बताता है कि काफी समय पहले वो मिले थे और हेनरी ने उसे अच्छे से बात नहीं की थी और ये सुनकर हेनरी उससे माफी मांगता है। वो कहता है उस समय मैं छोटा था और काफी बदतमीज भी, पर अब से मैं ऐसा नहीं करूंगा। इसी बीच इन्हें बताया जाता है कि इन पर कोई खतरा नहीं है, दरअसल कोई छोटा बच्चा बस खेल रहा था। इसके बाद ये कुछ देर बच्चों के साथ रहते हैं और फाइनली एलेक्स का जाने का टाइम आता है। एलेक्स वापस जाकर फिर से अपनी नॉर्मल जिंदगी जीता है। उसकी मॉम अपने इलेक्शन के लिए काफी सीरियस थी और एलेक्स के पापा उसकी मॉम का काफी सपोर्ट करते थे। इसी बीच एलेक्स एक पुराने दोस्त से मिलता है। ये दोस्त दरअसल एक रिपोर्टर भी था और एलेक्स ने उसे कुछ समय पहले डेट किया था और इसी दौरान एलेक्स को हेनरी के मैसेज आते हैं। ये दोनों काफी ज्यादा बातें करना शुरू करते हैं। ये हर समय बस एक दूसरे को टेक्स्ट करते रहते, यहाँ तक कि सोते समय एक दूसरे को कॉल करते थे। इसके बाद थोड़ा सा समय गुजरता है और एक दिन एलेक्स सहारा के पास जाता है। उसे बताता है कि उसके मॉम के इलेक्शन कैंपेन के लिए उसके पास काफी सारे आइडियाज हैं। वो अपनी फाइल को सहारा को देता है। उसे कहती है कि उसकी न्यू ईयर्स की पार्टी में उसको प्रिंस को बुलाना चाहिए, इसलिए एलेक्स वैसा ही करता है और पार्टी में सब लोग काफी मजे कर रहे थे। इसी बीच हेनरी देखता है कि एलेक्स किसी और के साथ है। ये देखकर उसे काफी अजीब लगता है और वो बाहर की ओर चला जाता है। एलेक्स को समझ नहीं आता कि उसे क्या हो गया है, इसलिए वो उसका पीछा करता है। हेनरी उसे कहता है कि मैं जैसा हूँ वैसा मैं सबको दिखा नहीं सकता, और जिसके साथ मैं होना चाहता हूँ वो शायद वैसा नहीं है। एलेक्स उसे कहता है मुझे समझ नहीं आ रहा तुम क्या कहना चाहते हो। इसलिए हेनरी उसे किस करता है और तभी उसे रियलाइज होता है उसे वैसा नहीं करना चाहिए था, इसलिए वो चला जाता है। और इसके काफी समय तक वो एलेक्स से कोई बात नहीं करता और एलेक्स को समझ नहीं आ रहा था कि वो ऐसा क्यों कर रहा है, इसलिए वो नोरा से बात करता है कि हेनरी और वो काफी समय से बात कर रहे हैं। वो उसको सब बताता है। नोरा उसे कहती है कि शायद तुम जानते नहीं पर तुमको भी हेनरी पसंद है। दरअसल एलेक्स बाइसेक्सुअल था और उसने इससे पहले सिर्फ उस रिपोर्टर को डेट किया था, पर हेनरी उसके लिए काफी अलग था, उसे वो एक्चुअल में काफी पसंद था। इसके बाद एक छोटी सी गैदरिंग होती है। एलेक्स हेनरी का इंतजार करता है और फाइनली उसे वो दिख जाता है, इसलिए वो उसको मिलने बुलाता है। हेनरी उससे माफी मांगता है। वो कहता है मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, पर तभी एलेक्स उसे किस करता है और इन दोनों को रियलाइज होता है कि इन दोनों को एक दूसरे के लिए सेम चीजें फील होती हैं। ये दोनों ही एक दूसरे को पसंद करते थे, पर ये चीज ही सबको बता नहीं सकते थे क्योंकि ये आम लोग नहीं थे। इसी बीच रात को हेनरी एलेक्स से मिलने आता है। हेनरी उसे बताता है कि वो गे है, पर वो सबको ये चीज नहीं बता सकता और अगर उन्हें ये चीज चाहिए तो उनको छुप छुप कर मिलना होगा। इसके बाद ये काम का बहाना बना के एक दूसरे से मिलते रहते थे। इन दोनों को ही एक दूसरे का साथ काफी पसंद था। इस बीच हेनरी एलेक्स को बताता है कि उसने सिर्फ अपनी बहन को बताया है कि वो एलेक्स को पसंद करता है। वो इस रिश्ते को छुपा कर रखेगा क्योंकि वो एक राजकुमार है और एक राजकुमार ऐसा कुछ भी नहीं कर सकता। वो कहता है जब आप ऐसे परिवार में पैदा होते हैं तो आप अपने लिए कुछ भी डिसाइड नहीं कर सकते। ये सुनकर एलेक्स को उसके लिए सॉरी फील होता है, पर वो कर भी क्या सकता था। ये बस इतना जानते थे कि दोनों एक दूसरे को काफी ज्यादा चाहते थे और अभी के लिए जो भी था वो काफी था। बस एक चीज इन दोनों को पसंद नहीं थी, वो था एक दूसरे से दूर रहना और काफी ज्यादा लंबे समय के बाद मिलना। इसी बीच एलेक्स अपनी मॉम से बात करता है। वो चाहता था इस कैंपेन का हिस्सा बनना, पर उसकी मॉम ऐसा अलाउ नहीं करती। वो जानता था कि उसके आइडियाज काफी अच्छे हैं। उसकी मॉम सहारा से उसकी फाइल लेती है। इसी फाइल में एलेक्स ने अपने सारे आइडियाज दिए थे और वो सब देख के उसकी मॉम डिसाइड करती है कि वो एलेक्स को एक मौका देगी और ये सुनकर उसे काफी अच्छा लगता है। अब उसकी जिंदगी काफी बिजी हो गई थी। वो पूरा समय बस काम करता और ये सारी चीजें वो हेनरी को जरूर बताता था। हेनरी को उस पर काफी नाज था। वो अपनी मॉम की कैंपेन के लिए काफी अच्छा काम कर रहा था, पर इसी बीच वो रिपोर्टर उसके बारे में काफी अजीब सी चीजें लिखने लगता है और एलेक्स को ये पसंद नहीं आता कि वो उसके कैंपेन के बारे में कुछ भी कहे। पर इसी बीच हेनरी उससे मिलने आता है। ये उसके लिए एक सरप्राइज था। उसे ये सब काफी अच्छा लगता है। इसी दौरान वो काफी ज्यादा लेट हो जाता है और सहारा गुस्से में उसके रूम में आती है। वो कहती इतनी सुबह हो गई, तुम किसके साथ हो? तुम्हारी मॉम को इतने मुश्किल से मैंने राजी किया, तुम ये सब क्या कर रहे हो? पर तभी अचानक से उसे रियलाइज होता है कि वो किसी लड़की के साथ नहीं पर हेनरी के साथ था। वो इस चीज को एक्सेप्ट तो कर लेती है पर उसे काफी अजीब लगता है क्योंकि ये दोनों पब्लिक फिगर्स थे और अगर ये बात किसी को भी पता चलती तो इन दोनों के लिए काफी अजीब होता। और इसी बीच एलेक्स अपनी मॉम के पास जाता है। वो अपनी मॉम को सब कुछ बताता है। वो कहता है उसको हेनरी काफी ज्यादा पसंद है। उसकी मॉम उसका पूरा सपोर्ट करती है। वो सारा काम छोड़कर उसे काफी देर तक बातें करती है, पर साथ ही वो उसे समझाती है कि हेनरी एक राजकुमार है, रॉयल फैमिलीज के लिए ये चीज कॉमन नहीं है, वो ऐसा नहीं कर सकते।
एलेक्स कहता है वो सब कुछ जानता है, उसकी मॉम बस इतना चाहती थी कि इस प्रोसेस में किसी को तकलीफ ना हो। इसके बाद हेनरी एलेक्स की पूरी फैमिली से मिलता है। ये काफी समय साथ रहते हैं और काफी ज्यादा एंजॉय भी करते हैं। और तभी एलेक्स कुछ ऐसा कहता है जिससे हेनरी को काफी तकलीफ होती है। वो कहता है मैं अपने फ्यूचर के बारे में सोचता हूँ कि कैसे हम साथ में रह सकते हैं, हमें चीजें छुपानी नहीं पड़ेंगी। ये सुनकर हेनरी को रियलाइज होता है कि वो ये सब नहीं कर सकता। वो एक राजकुमार है और राजकुमार के लिए उसका देश इम्पोर्टेंट है, उसका काम और उसका ओहदा जरूरी है। उसकी फैमिली से बढ़ के उसके लिए कुछ भी नहीं है, इसलिए वो सब कुछ छोड़कर वापस चला जाता है। वो अपनी बहन को सब कुछ बताता है। उसकी बहन उसका सपोर्ट करती थी, पर साथ ही वो समझती भी थी कि एक राजकुमार या राजकुमारी होना कैसा होता है। हेनरी एलेक्स से दूर तो हो गया था, पर उससे ये चीज पसंद नहीं आ रही थी। उसे काफी अकेला फील होता था। एलेक्स उससे काफी ज्यादा कॉल्स करता है, पर हेनरी उससे बात नहीं करना चाहता था। इसी बीच एलेक्स नोरा को सब बताता है। नोरा उससे कहती है कि तुम उसकी सिचुएशन जानते हो, मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हें उससे मिलने जाना चाहिए। इसलिए वो एक दिन उससे मिलने जाता है। हेनरी देखता है कि एलेक्स उसके सामने खड़ा है। उसको ये जानकर अच्छा नहीं लगता कि एलेक्स अचानक से उसके सामने आ गया, वो भी उसके पैलेस में। पर एलेक्स उसे कहता है कि तुम्हें ये नहीं दिख रहा कि मैं इतनी दूर से अपना सब कुछ छोड़कर तुमसे मिलने आया हूँ, तुम्हें ये बताने आया हूँ कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, मुझे तुम्हारे साथ की जरूरत है। हेनरी उसे कहता है कि मुझे ये सब मत कहो, मैं चाहता हूँ तुम यहाँ से चले जाओ, तुम अच्छे से जानते हो मैं ये सब नहीं कर सकता, मेरा राजकुमार होना मुझे अलाउ नहीं करता, मेरे लिए मेरा काम और मेरी ड्यूटी इम्पोर्टेंट है। एलेक्स उसे कहता है मैं नहीं जाऊंगा, मुझे देखकर कहो कि तुम सच में चाहते हो कि मैं यहाँ से चला जाऊं। पर हेनरी उसे ऐसा नहीं कह पाता। उसे प्यार करता था। उसे अपने साथ म्यूजियम में ले जाता है। वो उसे बताता है कि जब वो छोटा था तो उसके पापा उसे यहाँ लाया करते थे और वो उसकी जिंदगी का सबसे अमेजिंग टाइम था। और उसके पापा के गुजरने के बाद वो यहाँ पर रात को आया करता है। उसे यहाँ पर आकर अच्छा लगता है। उसे ऐसा लगता था जैसे यहाँ उसे कोई नहीं देख रहा, उसे सुकून मिलता था। इसी बीच एलेक्स को रियलाइज होता है कि हेनरी काफी ज्यादा अकेला है। वो एक काफी अच्छा सा सॉन्ग प्ले करता है और उसके साथ डांस करता है। हेनरी उसे कहता है कि मेरे साथ रहना इजी नहीं होगा, पर एलेक्स उसे कहता है कि वो उसका साथ निभाएगा हमेशा के लिए। इसके बाद सुबह एलेक्स को जाना होता है और जाते जाते हेनरी अपनी अंगूठी उसे देता है और एलेक्स उसे अपनी चाबी देता है। दरअसल ये चाबी थी उसके पुराने घर की और वो घर उसके लिए काफी खास था। ये वादा करते हैं कि अगली बार ये जरूर मिलेंगे। इसके बाद 2-4 दिन गुजर जाते हैं। इसी बीच हेनरी को रियलाइज होता है कि कुछ तो अजीब है। उसकी बहन उसे बताती है कि किसी ने हेनरी के अकाउंट को हैक कर दिया था और उसके और एलेक्स के सारे मेल्स को लीक कर दिया गया है। और ये जानकर पैलेस के सब लोग हेनरी से काफी नाराज थे। ये मीडिया का काफी बड़ा सा टॉपिक बन गया था। इसी बीच एलेक्स को रियलाइज होता है कि ये सारा काम उस रिपोर्टर का था, इसलिए वो पब्लिक के सामने जाता है। वो एक स्पीच देता है। वो कहता है मैं समझ सकता हूँ मैंने क्या किया है, पर मेरे हिसाब से ये कुछ भी गलत नहीं है, क्योंकि आखिर में मैं और हेनरी इंसान हैं और हम दोनों ने एक दूसरे से प्यार किया था, हमें एक दूसरे के साथ अच्छा लगता था, नॉर्मल फील होता था। उसकी ये बातें सबको काफी अच्छी लगती है, पर वो काफी ज्यादा सैड रहता था। और तभी सहारा उसकी मदद करती है। वो जैसे तैसे कॉल अरेंज करती है और एलेक्स हेनरी से मिलने जाता है।
हेनरी उसे बताता है कि उसे ऐसा लगता है कि सब लोग उसे नापसंद करने लगे हैं। उसे ऐसा लग रहा था कि उसने कुछ गलत कर दिया है। एलेक्स कहता है ऐसा कुछ भी नहीं है, तुम्हें कोई नापसंद नहीं कर सकता। इसी बीच इन्हें बताया जाता है कि हेनरी के दादा इन दोनों से मिलना चाहते थे। इसके बाद सारी फैमिली गैदर हो जाती है। फिलिप अपने भाई पर काफी गुस्सा करता है। इसी बीच हेनरी के दादा आते हैं। वो कहते हैं कि हमें इस मैटर को क्लोज करना होगा, पर हेनरी कहता है कि मैं एलेक्स से प्यार करता हूँ, ये मजाक नहीं था, मुझे सच में इससे प्यार है। उसके दादा उसे कहते हैं मैंने तुम्हारे सारे मेल्स पढ़े हैं और ये बात तो काफी साफ है कि तुम्हारे बीच में जो है उसे प्यार ही कहा जा सकता है और मैं ये चीज अलाउ नहीं कर सकता, इसलिए एलेक्स को वापस जाना होगा। इसी बीच वहाँ कुछ लोग आते हैं। वो राजा से कहता है कि उनको ये सब रोकना होगा क्योंकि पैलेस के बाहर काफी सारे लोग आए हैं। हेनरी को रियलाइज होता है कि लोग उसे सपोर्ट कर रहे हैं, इसलिए उसे भी सबके सामने आना होगा, उसे अपने आप को एक्सेप्ट करना होगा। इसलिए हेनरी सब कुछ छोड़ छाड़ के एलेक्स के साथ शिफ्ट हो जाता है। इसके काफी समय बाद हम देखते हैं कि एलेक्स की मॉम फिर से इलेक्शन जीत गई है। उसकी मॉम कहती है ये जीत सिर्फ मेरी नहीं है, ये जीत आप सब लोगों की है। वो चाहती थी कि सोसाइटी में चेंजेस आए, सब लोग इस बात को समझे कि प्यार सिर्फ प्यार होता है और उसी वजह से एलेक्स और हेनरी एक दूसरे के साथ काफी ज्यादा खुश थे। और इस कहानी के आखिरी सीन में एलेक्स हेनरी को अपने साथ ले जाता है अपने पुराने घर पर। ये जगह उसके लिए काफी स्पेशल थी और वो उसे शेयर करना चाहता था अपने प्यार के साथ। इसी के साथ इस कहानी का अंत होता है। मेरी आपसे फिर से मुलाकात होगी एक और नई कहानी के साथ।